तो आज का हमारा टॉपिक है इंडक्टिव इफेक्ट, ठीक है। इसको पढ़ने से पहले एक छोटा सा पॉइंट है वो देख लेते हैं। हमें पता है कि जो कुछ भी है, जो कुछ भी हम जानते हैं, मोस्टली उसमें जो रोल होता है वो इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट का ही होता है। मतलब इलेक्ट्रॉन मूवमेंट करता है, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन इधर से उधर गया, उधर से इधर गया, वही हम पढ़ते रहते हैं एक्चुअली। तो एक्चुअली इसको डिनोट करने के लिए, शो करने के लिए इलेक्ट्रॉन यहाँ से वहाँ गया, तो एक छोटा सा पॉइंट है वो देखते हैं, ठीक है। मान लो अपने पास ये डबल बॉन्ड है, इधर एक सिंगल बॉन्ड है, ठीक है। अब एक बॉन्ड के अंदर हमें पता है कि दो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, एक बॉन्ड के अंदर हमें पता है कि दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, शेयरिंग से एक्चुअली एक बॉन्ड क्रिएट होता है। तो जब ये पूरा का पूरा बॉन्ड शिफ्ट हो जाए, जब ये पूरा पूरा बॉन्ड शिफ्ट हो तो इसको हम एक्चुअली इस कर्व एरो से शो करते हैं एक्चुअली, ठीक है। ऐसे पूरा बॉन्ड शिफ्ट है तो हम इसको ऐसे शो करते हैं, ठीक है। मतलब ये हमारे पास ऐसे शो हो गया, मतलब पूरा का पूरा बॉन्ड अगर शिफ्ट हो जाए। वहीं अगर लोन पेयर हो, लोन पेयर भी अगर मान लो अगर इधर है लोन पेयर है, अगर क्योंकि दो लोन पेयर हैं that means एक बॉन्ड है, अगर ये शिफ्ट हो तो इसको भी हम इसको इस एरो से शो करते हैं एक्चुअली, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इस टाइप से, एक छोटी सी बात है। अगर मान लो कि अन एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है ना, सॉरी एक इलेक्ट्रॉन है इस बॉन्ड में, एक इलेक्ट्रॉन है, मान लो इसके ऊपर एक अनपेयर इलेक्ट्रॉन है, अगर ये मूव करे तो इसको हम इसका हाफ कर देंगे, क्योंकि एक ही मूव कर रहा है तो इसको हम हाफ से शो करते हैं कि भाई इसका हाफ ये शो हो रहा है, मतलब हाफ एक अनपेयर इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं, ठीक है। कहीं भी मान लो यार अगर इसके ऊपर एक अन एक और बॉन्ड है, एक और मॉलिक्यूल है, इसके ऊपर कोई अनपेयर इलेक्ट्रॉन है और इस पर एक अनपेयर इलेक्ट्रॉन यहाँ से मूव किया तो इसको हम हाफ से शो कर देंगे, सिंपल। बस एक छोटा सा टॉपिक था कि हम जो इलेक्ट्रॉन को जो ट्रांसफर होता है उसको हम कैसे शो करते हैं ऑन पेपर। अब जो इंडक्टिव इफेक्ट है उसको चालू करते हैं। तो अब हम इंडक्टिव इफेक्ट को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अगर आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का पता है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, तो इंडक्टिव इफेक्ट भी आपको पता है कि क्या होती है, ठीक है। तो हम एक्चुअली इंडक्टिव इफेक्ट को इसलिए अलग से पढ़ रहे हैं, देखो अगर ध्यान से देखो तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की इसमें रोल आता है, लेकिन जब हम कार्बन, हम ऑर्गेनिक पढ़ रहे हैं और ऑर्गेनिक में सारा जो मॉलिक्यूल्स हैं, जो भी चेन, जो भी ब्रांच चेन, कुछ भी हमें रिंग विंग में मिलता है वो हमें कार्बन मिलता है उसके अंदर, ठीक है। तो चीज़ें वही हैं जो हमने केमिकल बॉन्डिंग वहाँ जो पढ़ी थी, बस यहाँ पे आके उनका नाम चेंज हो गया है, ठीक है। तो हमें पता है कि ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है तो कार्बन है, और कार्बन की हमें क्या मिलेगी, चेन टाइप में हमें ये मिलते हैं, ठीक है। अब इस अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है कि जो शेयर इलेक्ट्रॉन होते हैं, जैसे मान लो एक एटम ने ये, एक एटम ये है, दूसरा एटम ये है, दोनों ने एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर रखा है। अब जो इस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच ले, मतलब इस जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा हो, या आपको पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है। एक्चुअली जो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ, जो शेयर इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ जो थोड़ा सा पुल कर ले, थोड़ा सा खींच ले, तो वो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है उस एटम की। तो अलग-अलग एटम की अलग-अलग इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है, ठीक है, ये हम जानते हैं और जानना भी चाहिए अभी तक, क्योंकि हम लास्ट में हैं और अगर यही नहीं पता तो फिर तो गड़बड़ की बात है, ठीक है। अब जैसे देखो हमारे पास एक कार्बन की चेन है, ठीक है, हमें नॉर्मल पता, मान लो इसके लास्ट में हमारे पास एक क्लोरीन ऐड हो गया, ठीक है, और ठीक है एक कार्बन के अलावा कोई मॉलिक्यूल आया इसके अंदर, तो यहाँ तक तो ठीक है, इसमें एक रोल आएगा एक्चुअली। अब जो ये शेयर इलेक्ट्रॉन है, ये शेयर इलेक्ट्रॉन है, जैसे अभी बताया था ना कि आपस में मतलब ये शेयर करके रखते हैं, मतलब अभी ठीक है यहाँ ये शेयर है, तो यहाँ भी यही हो रहा है, कार्बन और क्लोरीन के बीच में भी ये चीज़ हो रही है सेम टू सेम इन्होंने। अब अगर क्लोरीन इनको अपनी तरफ थोड़ा सा खींच ले, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है, तो ये क्या करेगा, थोड़े से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेगा, और जो इलेक्ट्रॉन को खींचने को शो करते हैं हम, वो इस एरो से शो करते हैं कि जो खींच रहा है उसको हम शो करते हैं। तो हमें पता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जिसकी ज़्यादा होती है, मतलब अगर कोई किसी दो एटम में किसी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है तो उस पर एक पार्शियल चार्ज क्रिएट होता है जिसको हम डेल से शो करते हैं। अब क्लोरीन है, इसने इलेक्ट्रॉन थोड़ा अपनी तरफ खींचा तो एक छोटा सा चार्ज इस पर क्रिएट होगा डेल्टा, और उसको माइनस से शो कर देंगे, तो कार्बन पे क्या शो हो जाएगा, डेल्टा प्लस। बस यही होता है इंडक्टिव इफेक्ट। कुल मिला के जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है बस उसी का थोड़ा सा ऐसे मान लो कि अपडेटेड वर्जन कर दिया हमने ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, ऑर्गेनिक में कार्बन के बारे में जब हम पढ़ रहे हैं तो बस वहीं हमने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को अपडेट कर दिया। केमिस्ट्री में एक्चुअली हम साइंस जब पढ़ते हैं तो ऐसे बहुत सी चीज़ें हमारे बस सिमिलर सी होती हैं, बस अलग-अलग सिचुएशन में उनका अलग-अलग यूज होता है ना, that's why उसका थोड़ा सा नाम चेंज कर देते हैं। प्रॉपर्टी सेम होती है, बस थोड़ा नाम चेंज कर, कर देते हैं। हम वहाँ केमिकल बॉन्डिंग में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को समझ रहे थे, अब यहाँ जो कार्बन की चेन में जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लग रही है तो हम इसको कहते हैं इंडक्टिव इफेक्ट, ठीक है। तो ये हम इसको टूवर्ड्स दिखाएँगे कि ऐसे शो करता है। अब इस पर डेल्टा प्लस आया तो इसके कारण इस पर भी छोट-, छोटा सा चार्ज क्रिएट होगा, क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी, मतलब इलेक्ट्रॉन की कमी तो नहीं क्योंकि है तो शेयर में ही, लेकिन थोड़ा शो होता है, थोड़ा पॉजिटिव चार्ज शो होता है, तो इस पर भी थोड़ा सा माइनस सा चार्ज आ जाएगा।
ठीक है। उसी टाइम में जब इस पर चार्ज आया तो इस पर भी चार्ज आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अब इसमें ऐसे नहीं कि सभी पे चलता रहेगा, एक्चुअली तीन कार्बन तक ही इसमें आता है। क्यों? क्योंकि इस पे डिपेंड करता है ना कितना पावरफुल है अपने पास, जो जो इलेक्ट्रोनेगेटिव जो हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच रहा है वो कितना पावरफुल है, तब तक उसके बेस पे ये चेन चलती रहती है ना, कहाँ तक ये चार्ज क्रिएट कर देगा कार्बन के ऊपर। सिंपल सी बात है, अगर हम किसी चीज़ को धक्का दें, मतलब मान लो कोई चीज़ लाइन में खड़ी हुई है, ठीक है, जैसे साइकिल होता है ना, साइकिल का स्टैंड होता है, हम एक को मारते हैं तो वो एक लिमिट तक ही गिरती है वो साइकिल। तो इसमें हमारे पास जो इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप होता है उसकी एक लिमिट होती है, वो जो चार्ज उसको क्रिएट करने तक की, ठीक है ना। मान लो एक लंबी सी चेन है, ठीक है, एक लंबी सी चेन है, और यहाँ मान लो कोई हमारे पास कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप है जो इनसे कार्बन से मोस्ट पावरफुल है, तो सोच के देखो वो कहाँ तक यहाँ पे चार्ज क्रिएट कर सकता है। देखो हर चीज़ की एक लिमिट होती है ना, मतलब हम कहीं जाते हैं तो हम एक एक पावर लगाते हैं वहीं तक वो चीज़ें, जैसे हम मान लो एक ऐसे चार पांच बंदे हैं ना लाइन में खड़े हैं, ठीक है, और ऐसे लाइन में एकदम, ठीक है, और हम यहाँ के उनको धक्का मारते हैं, तो ऐसे हो सकता है कि हमारी जितनी पावर है उसमें तीन तक ही वो वो जो धक्का मार रहे हैं, वो जो फोर्स लगा रहे हैं, वो तीन तक ही इफेक्ट आ, उनको फील हो, है ना। मान लो कि हमसे मुझसे कोई पावरफुल पर्सन वहाँ आया और उसने उस उन पांच बंदों को धक्का दिया, हो सकता है कि जो मुझसे थोड़ा पावरफुल है वो चार तक वहाँ वो आ, उस चौथे तक की उस इफेक्ट आए, उस चौथे बंदे तक। तो इसी टाइप से हर चीज़ें काम करती हैं। नॉर्मली आप देखते भी हो ना कि इसका कहाँ तक इफेक्ट जाएगा, ऐसे तो नहीं यहाँ तक चले जाएगा, इसकी जितनी पावर होगी उतना तक इसका इफेक्ट जाएगा एक्चुअली, ठीक है। जैसे बता रहा हूँ, जैसे यहाँ बंदे खड़े हैं, ठीक है, लाइन में आए, मैं आया यहाँ से, मैंने एक को धक्का दिया, मान लो मेरा तीन तक गया इफेक्ट, मेरा जो पावर थी वो तीन तक ही लगी, ठीक है। मुझसे जो पावरफुल आया उसका जो इम्पैक्ट है वो चौथे तक को महसूस हुआ, चौथे को फील हुआ। वहीं एक और है उसको पांच तक उसने फील करवा दिया वो इम्पैक्ट। वहीं इनके साथ है, वही इन इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप के साथ है कि ये कहाँ तक इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। मोस्टली देखा गया है कि इनका जो इफेक्ट होता है वो थर्ड कार्बन तक ही होता है, इससे आगे उनका इफेक्ट जाता नहीं है, ठीक है। और डिपेंड भी करता है कि ग्रुप भी कौन सा लगा है। तो एक्चुअली ये होता है इसका inductive इफेक्ट जो आगे भी मूव ऑन करता रहता है, ठीक है। तो इसमें हम एक छोटा सा एग्जाम्पल भी देख लेते हैं, जब डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड से रिलेटेड। मान लो ये अपने पास एक कार्बन की चेन है, ठीक है। एक्चुअली इसके अंदर भी ही इलेक्ट्रॉन, अगर डबल बॉन्ड है ट्रिपल बॉन्ड है, तो इनके कारण भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इनमें इफेक्ट करेगी, ठीक है। हमें पता है, अगर आपको पता हो कि जो एस करेक्टर जिसमें ज़्यादा होता है, जिस कंपाउंड में एस करेक्टर ज़्यादा होता है, एस करेक्टर मीन्स न्यूक्लियस होता है, और इसके पास सबसे पास ग्रुप कौन सा होता है, एस, उसके बाद कौन सा होता है, पी, है ना, एस पी डी एफ। तो न्यूक्लियस के पास सबसे ज़्यादा ग्रुप कौन सा होता है, एस। तो अगर न्यूक्लियस के पास एस ग्रुप ज़्यादा होता है तो इसकी जो पावर होती है इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने की वो ज़्यादा होती है, ठीक है ना। थोड़ा सा इमेजिनेशन का यूज करके देखना कि कोई पावरफुल चीज़ के पास कोई है तो उसकी पावर बढ़ जाएगी ना। तो वैसे इसकी इलेक्ट्रॉन खींचने की जो पावर होती है वो ज़्यादा होती है। तो हमने इससे पहले पढ़ा भी था कि जो पावर होती है एस करेक्टर की वो ज़्यादा होती है compare to S P two, S P three, हमने कार्बन में पढ़ा था। इसमें देखो फिफ्टी परसेंट करेक्टर होता है एस करेक्टर, इसमें थर्टी थ्री होता है और इसमें हमारे पास ट्वेंटी फाइव करेक्टर होता है, परसेंट करेक्टर होता है एस का। मतलब मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन होगा, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन कौन खींचेगा, एस पी। तो अगर डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड है तो वहाँ देखो, हाँ, यहाँ देखो अब इस कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन वो क्या है, कार्बन का सिमिलर होता है। कार्बन का क्या होता है, सिंपल होता है कि कार्बन जितने एटम से कनेक्ट होगा उतने ही उसका हाइब्रिडाइजेशन होगा। जैसे यहाँ देखो, यहाँ कार्बन एक कार्बन से अटैच है, इसके अलावा और कोई मॉलिक्यूल से अटैच है नहीं, तो इसका एस पी होगा। यहाँ इस कार्बन को देखो, ये इससे कनेक्ट है और ये इससे कनेक्ट है, दो का ये तो एस पी होगा। ये कार्बन देखो, इधर कार्बन से अटैच है, इधर कार्बन से अटैच है और इधर हाइड्रोजन से अटैच है, तीन से अटैच है, तो तीन में क्या होगा, एस पी टू, ठीक है। वैसे हाइब्रिडाइजेशन ओनली कार्बन का है, कार्बन क्योंकि फोर वैलेंसी होती है कि टेट्रा वैलेंसी होती है, that's why हम S P S P two निकाल रहे हैं। सभी का ऐसा नहीं होता है कि वो जितने से अटैच हो उसको हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं, नहीं, ओनली कार्बन के केस में ऐसा होता है, है ना। इसको डिटेल में केमिकल बॉन्डिंग में हमने पढ़ा था। और ये कार्बन भी तीन से अटैच है, इसका एस पी टू होगा। एस करेक्टर इसमें ज़्यादा है, ठीक है, एस करेक्टर इसमें ज़्यादा है, तो ये बॉन्ड को अपनी तरफ खींचेगा, इस बॉन्ड को अपनी तरफ खींचेगा और इस पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और इस पर आ जाएगा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। तो, तो सिंपल सी बात है, अगर एस पी है तो उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है उस कार्बन की, ठीक है। अब जो अपने पास, चलो ये तो सिंपल है, ठीक है, पाई बॉन्ड अपने हमने इंडक्टिव इफेक्ट को समझा। अब इंडक्टिव इफेक्ट दो टाइप के होते हैं, मतलब एक्चुअली जो ग्रुप लगा होता है एक कार्बन की चेन में कोई ग्रुप लगा होता है, मान लो एक्स कोई भी ग्रुप लगा हुआ है, तो ये दो टाइप से हो सकता है। क्या तो इलेक्ट्रॉन ले सकता है, नहीं मतलब ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ शिफ्ट कर सकता है, ठीक है, इधर शिफ्ट कर सकता है। क्या कार्बन से वो वीक हो सकता है, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन की ज़्यादा हो सकती है उसमें, उन दोनों के कंपैरिजन में क्या तो उस ग्रुप की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा हो सकती है, वो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींच सकता है, या हो सकता है कि कार्बन की ज़्यादा हो उससे, तो ये इलेक्ट्रॉन को अपनी कार्बन अपनी तरफ खींच ले, मतलब ठीक है कि उसके कंपैरिजन में कार्बन अप, अपनी तरफ खींच ले। तो दो टाइप से हो सकते हैं। तो इसी में दो टाइप के हमारे पास आते हैं, electron withdrawing, electron donating group. ये दो टाइप से हमारे पास इंडक्टिव इफेक्ट आते हैं, दोनों को एक एक करके समझते हैं। तो इसमें सबसे पहले हमारे पास जो आता है वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ठीक है, जो विड्रॉ करे, मतलब, मतलब ये कार्बन की चेन है, ठीक है, टेट्रावेलेंसी इनकी कंप्लीट कर देना एच हाइड्रोजन लगा के, और यहाँ पे हमारे पास वो ग्रुप है इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला, ठीक है। अगर ये ग्रुप इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करता है, मतलब इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचता है, ठीक है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन ये अपनी तरफ खींचता है, तो ये होता है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ठीक है। और ये शो करता है माइनस आई इफेक्ट, इसको हम कहते हैं कि ये माइनस आई इफेक्ट शो कर रहा है। माइनस आई इफेक्ट क्यों शो कर रहा है? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ लेके अपने ऊपर नेगेटिव चार्ज ले लेगा। ये ग्रुप कार्बन की चेन से इलेक्ट्रॉन खींच के अपने ऊपर नेगेटिव चार्ज क्रिएट कर लेगा, तो नेगेटिव चार्ज क्रिएट कर लेगा तो इसको हम कहेंगे नेगेटिव आई इफेक्ट, ठीक है। और इसी टाइप से हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होता है, अगर यही ये ग्रुप इलेक्ट्रॉन दे दे, इलेक्ट्रॉन इसने क्या किया, इलेक्ट्रॉन दे दिया कार्बन की चेन, मतलब कार्बन की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो इसके कंपेयर में ज़्यादा है, तो ये कार्बन इलेक्ट्रॉन ले लेगा, तो इस पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज, तो ये क्या शो करेगा, प्लस आई इफेक्ट, इसको हम कहेंगे प्लस आई इफेक्ट, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखो तो यह क्या, यहाँ, यहाँ एक्चुअली हो क्या रहा है कि यहाँ पे ग्रुप इलेक्ट्रॉन को ले रहा है, तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है, तो ये हो गया electron donator group, electron donate group. अब अगर आप ध्यान से देखो, ये जो कंसेप्ट है, अगर आप ध्यान देखो, ये कंसेप्ट हमने कितनी बार पढ़ लिया है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वा-, वाला और इलेक्ट्रॉन लेने वाला। मतलब सबसे पहले हमने एसिड बेस में देखा था ये चीज़ कि एसिड बेस में देखा था कि एसिड होते हैं, जो बेस होते हैं वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं, एसिड होते हैं इलेक्ट्रॉन को लेते हैं, तो उनका नाम रख दिया एसिड एंड बेस। फिर हमने देखा था ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन में कि ऑक्सीडेशन इलेक्ट्रॉन दे, ए, लेता है और रिडक्शन में जो है तो इलेक्ट्रॉन जाते हैं, तो हम, हमने उसका नाम रख दिया ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। ऑक्सीडेशन जो रेड ऑक्सीडेशन हमने पढ़ी थी। आ, फिर इसके बाद रिएक्शन मैकेनिज्म हमने न्यूक्लियोफाइल पढ़ा था, न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल। न्यूक्लियोफाइल होगा इलेक्ट्रॉन देगा और इलेक्ट्रोफाइल होगा जो इलेक्ट्रॉन लेगा। अब इसमें देख लो विड्रॉइंग ग्रुप में ये इलेक्ट्रॉन लेगा और ये इलेक्ट्रॉन देगा। ध्यान से देखो तो ऐसी सिचुएशन है कि आप कोई स्टूडेंट है वो स्कूल में पढ़ रहा है, तो मान लो रमेश है, ठीक है, रमेश स्कूल में पढ़ रहा है, वहीं रमेश मतलब रमेश स्कूल में पढ़ रहा है, अब रमेश घर में पढ़ रहा है और रमेश, आ, लाइब्रेरी में पढ़ रहा है, रमेश ट्यूशन क्लास में पढ़ रहा है। ध्यान से देखो प्रॉपर्टी सेम है, प्रॉपर्टी सेम, बस नाम अलग अलग है, मतलब जगह अलग अलग है, रमेश तो एक ही है, जगह अलग अलग है। इसी टाइप में ये जो हम साइंस पढ़ते हैं छोटा सा माइनर सा डिफरेंस होता है, मतलब कोई भी हम कंसेप्ट पढ़ रहे हैं वो कंसेप्ट हम कहाँ लगा रहे हैं, कौन सी जगह लगा रहे हैं, तो उसके हिसाब से उसका नाम चेंज हो जाता है।
ठीक है, हमने रेडॉक्स रिएक्शन पढ़ा तो अलग हो गया, एसिड बेस में पढ़ा तो हमने अलग सिस्टम हो गया। मोस्टली जो सारी कहानी वो इलेक्ट्रॉन डोनेट और लेने की है, लेकिन सबका अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम है। ठीक है, यही एक्चुअली साइंस है, क्योंकि हम बहुत सी छोटी सी छोटी माइनर चीज़ों को आ, हम बहुत डिटेल में समझते हैं। अब ऐसा नहीं सब चीज़ें सेम है, सबकी प्रॉपर्टी अलग अलग है, लेकिन जो मेन जो कंसेप्ट है, जो मेन जो इनका बेस है वो एक है, इलेक्ट्रॉन लेना और इलेक्ट्रॉन देना। प्रॉपर्टी अलग अलग होंगी, ऐसी बात नहीं प्रॉपर्टी सेम हो जाएँगी, पर बेस सबका एक है। तो इसका मतलब, कहने का मतलब कुल मिला के है, अगर आपका बेसिक क्लियर है ना किसी भी चीज़ में, चाहे वो कुछ भी हो, किसी भी चीज़ में अगर आपका बेसिक क्लियर है तो आगे की चीज़ें आपके लिए बहुत ईजी हो जाती हैं। यही चीज़ हमने इलेक्ट्रोनेगेटिव को करते करते यहाँ आ गई, बहुत सी चीज़ों में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का रोल आया है और उनकी बेस पे उनका नाम चेंज हो गया है। ठीक है, तो I think समझ में आ गया होगा कि बेसिक क्लियर होना कितना, आपका बेस मजबूत होना कितना ज़रूरी होता है, बाद में चीज़ें आसान होती जाती हैं। लेकिन आप डायरेक्ट यहाँ से अगर स्टार्ट करो तो बस क्या तो रटने का होता है, क्या ऊपर से निकलने का होता है, बस दो ही चीज़ें होती हैं। ठीक है, चलो हम तो चलो ठीक है, इसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग हो गया, ये माइनस आई इफेक्ट शो करेगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन लेगा तो इस पर माइनस चार्ज क्रिएट होगा, और ये है ये इलेक्ट्रॉन नहीं दे पाएगा क्योंकि कार्बन खींच लेगा इससे, तो इस पर प्लस आई इफेक्ट होगा। अब देखो, अब ये जो ग्रुप है ना, ये अलग अलग टाइप की हो सकते हैं, है ना, इनका पोटेंशियल अलग अलग हो सकता है ना। बताया ना कि अगर मैं मौका, मतलब मैं धक्का मारा हूँ तीन तक ही, तीन लोग ही गिर रहे हैं, कोई और है तो वो चार को गिरा रहा है, तो ऐसे ही है। अब यहाँ पे जो है उनकी जो पावर होगी खींचने की, अलग अलग मॉलिक्यूल्स की, अलग अलग एटम्स की, यहाँ वो अलग अलग होती है, वो देखते हैं ना। तो यहाँ हमारे पास कुछ ग्रुप है, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग की ग्रुप है और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग की ग्रुप है। तो इलेक्ट्रॉन डोनेट में तो कुछ नहीं है, बस टर्सरी, सेकेंडरी, प्राइमरी जो मिथाइल्स ग्रुप होते हैं, एल्काइल ग्रुप होते हैं, वो हैं। चलो इसको देखें, पहले ये देखो, ये देखो, ये हमारे पास एक टेबल है। तो यहाँ जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, मतलब हमारे पास कार्बन, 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 कार्बन ऐसे है, और यहाँ पे हमारे पास ग्रुप है। अब यहाँ मान लो हमारे पास एन एस थ्री लगा हुआ है, ठीक है, आप यहाँ पर हमारे पास एन एस थ्री लगा हुआ है, और एक तरफ मान लो, चलो जैसे मान लें हमारे पास यहाँ लगा हुआ है एन एस थ्री, और यहाँ मान लो हमारे पास लगा हुआ है ओ एच। अब आपको आपको क्वेश्चन पूछ ले कि इन दोनों में से, इन दोनों में से विड्रॉइंग ग्रुप की जो पावर है, जो माइनस आई इफेक्ट ज़्यादा शो कौन करेगा, तो उसके लिए आपको ये जो टेबल है, एक्चुअली जो ये, हाँ ये टेबल है, आपको याद रखनी होगी, ठीक है ना। आ, बहुत सी चीज़ें होती हैं जो <laughs> याद रखनी पड़ती हैं उनको, आ, तो उनका बेस्ट वे होता है उसकी ट्रिक क्रिएट कर लो, है ना। कोई भी अगर कुछ चीज़ आपको याद रखनी हो जिसको मतलब बहुत ज़रूरी हो, तो बेस्ट होता है उसकी ट्रिक क्रिएट कर लो खुद से, ठीक है। अब देखो अगर मैं इसमें बता, बताना हो कि माइनस आई इफेक्ट कौन ज़्यादा शो करेगा, तो देखो ये यहाँ पे आता है सबसे लास्ट में और ये सबसे ऊपर आता है। अब याद कैसे रही, तो देखो इसकी ट्रिक बनानी पड़ेगी, याद तो रखना पड़ेगा आपको, ऐसी बात नहीं है। जैसे बहुत सी, जैसे हमने हमारे पास जो आई यू पी ए सी नाम नेम पढ़ रहे थे, तो हमने फंक्शनल ग्रुप जो जितने भी थे उनका एक नंबर था, वो याद रखना पड़ेगा। आगे जाओगे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में आता है एक टेबल आएगी, उसको याद रखना पड़ेगा। यहाँ ये टेबल है, मतलब बहुत सी टेबल्स आती हैं, तो उनको अलग अलग तरीके, क्योंकि इनसे ही रिलेटेड क्वेश्चन क्रिएट करते हैं, है ना, इनसे रिलेटेड ही क्वेश्चन क्रिएट करते हैं कि आपको ये याद है तो इनकी बेस पे आपको काफ़ी क्वेश्चन पूछ लेंगे और आप कर पाओगे, नहीं पता नहीं याद तो नहीं कर पाओगे। तो ये इसमें एक थोड़ा है कि हम साइंस में भी हमें एक हाँ, थोड़ी ट्रिक यूज करनी पड़ेगी, है ना, मतलब रटना पड़ेगा कह सकते हैं। तो रट तो नहीं सकते क्योंकि रटोगे तो कल भूल जाओगे। तो ये सबसे बेस्ट होता है इनकी ट्रिक क्रिएट कर लो, ठीक है। तो ये आपको याद रखनी होगी, ट्रिक खुद से क्रिएट करो, खुद की ही करो। अगर मैं मैं यहाँ क्रिएट करूँ तो वो इतना इफेक्टिव नहीं रहेगी, आप खुद करोगे वो ज़्यादा इफेक्टिव होगी, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप में हमें कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है। जो एल्काइल ग्रुप्स होते हैं, जितने ज़्यादा एल्काइल ग्रुप्स होंगे, मतलब एल्काइल ग्रुप्स कौन से, ये होते हैं ना C S three, carbon carbon, ethyl, methyl, ethyl, propyl, butyl. तो जितने ज़्यादा ये होंगे, जितने ज़्यादा कार्बन होंगे, जितने ज़्यादा एल्काइल ग्रुप होंगे, उसकी जो डोनेटिंग पावर होगी उतनी ज़्यादा होगी, सिंपल सी बात है। तो अगर देखो तो यहाँ हमारे पास तीन मिथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं इस कार्बन से, तो इसकी जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग पावर होगी वो इस कार्बन को ज़्यादा होगी। यहाँ देखें तो यहाँ पर दो मिथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं इस कार्बन से, तो इसके कंपैरिजन तो इनकी पावर कम होगी इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की, इलेक्ट्रॉन देने की, ठीक है। तो इसमें तो इसमें तो हम बता सकते हैं कि प्लस आई इफेक्ट कौन ज़्यादा शो करेगा, ठीक है। तो इसका तो कुछ नहीं, लेकिन हाँ ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। तो हम इंडक्टिव इफेक्ट की हेल्प से किसी एसिड है उसकी स्ट्रेंथ का भी पता लगा सकते हैं, ठीक है। एसिड हमारे पास क्या होता है, एसिड होता है कि H plus donate करे, ठीक है, H plus donate करे, ये हमारे पास एसिड होता है। तो वो एसिड की ये डेफिनेशन नहीं होती, हमने तीन ब्रॉन्स्टेड लोरी थ्योरी वो हमने पढ़ा था, इलेक्ट्रॉन को लेना, है ना, वो भी था। लेकिन फिलहाल हम H plus donate कर, करना होता है वो हम पता है कि एसिड होता है। अब ऐसा कोई मॉलिक्यूल हो, जैसे हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड मान लेते हैं, अब इसमें क्या है एसिड, इसकी अगर एसिडिक स्ट्रेंथ का अगर हम पता लगाएं तो ये होगा कि अगर यहाँ से H plus निकल जाता है और यहाँ पे जो नेगेटिव है ये यहाँ से H plus निकल गया और ये नेगेटिव है, तो ये कितना स्टेबल होता है इसके जाने के बाद। जितना ज़्यादा ये स्टेबल होगा इसके जाने के बाद, क्योंकि आपको पता है किसी के ऊपर भी चार्ज होता है, किसी भी एटम, मॉलिक्यूल, कंपाउंड, किसी के ऊपर नेगेटिव चार्ज या पॉजिटिव चार्ज हो तो थोड़ा वो अनस्टेबल होता है, ठीक है। अगर पॉजिटिव है that means उसमें इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो हमेशा वो इलेक्ट्रॉन को ढूंढेगा कि उसमें इलेक्ट्रॉन आए। नेगेटिव चार्ज है that means उसके ऊपर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है तो इनको निकालने की ट्राई करता है, तो हमेशा अनस्टेबल होते हैं और हमेशा रिएक्टिव टाइप में होता है, किसी से रिएक्ट करने की ट्राई करते रहते हैं, ठीक है। अब यहाँ से H plus निकल गया, कोई आके इसको ले गया, ठीक है। अब जो पीछे रह गया नेगेटिव, इसके निकलने के बाद ये कितना स्टेबल होता है, वहीं से इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ होती है उसका पता लगता है, पता लगता है एक्चुअली, ठीक है। अब जैसे मान लो, ठीक है, अगर मान लो मेरे पास, आ, अगर मैं इस टाइप से मानूं, ठीक है, अब इसमें देखो इंडक्टिव इफेक्ट कैसे काम करेगा। मान लो यहाँ मेरे पास हाइड्रोक्सी ग्रुप है, ठीक है, और यहाँ मेरे पास मान लो जो एक हम यहाँ मेरे पास मान लो कि मैं एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा देता हूँ, एन एच टू लगा देता हूँ, ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन लेता है, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करता है। अब अगर मान लो यहाँ से, यहाँ से अगर हाइड्रोजन निकल जाए तो इस ये पॉजिटिव चार्ज हाइड्रोजन निकल गया और ऑक्सीजन पे क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज। अब जैसे नेगेटिव चार्ज आए that means ये अनस्टेबल ज़्यादा हो गया, ठीक है, ये अपने पास एसिड है। अब ये क्या करे, जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, जो ये एक्स्ट्रा नेगेटिव चार्ज इसके कारण हाइड्रोजन के निकलने के कारण आया है, ये अगर ये अपने अंदर ले लेगा इसको, मतलब यहाँ से जरिए से यहाँ घूमते घूमता ये जो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है वो ये अपने पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप ले लेगा, तो ये स्टेबल नहीं हो जाएगा, है ना। अगर ये नेगेटिव चार्ज है, अगर ये एन एच टू ले ले, विड्रॉइंग ग्रुप ले ले जिसको इलेक्ट्रॉन की नीड है, तो ये स्टेबल नहीं हो जाएगा। That means इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाएगी। इसका मतलब हम इसको कैसे यूज कर सकते हैं, अगर कहीं भी हमें किसी मॉलिक्यूल की, हमारे पास कोई एसिड है, ठीक है ना, जिसमें एच, एच हो और वो एच प्लस डोनेट कर दे, तो उसको क्या करो, उसको इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के साथ अटैच कर दो, ठीक है, उसको विड्रॉइंग ग्रुप के साथ अटैच कर दो, तो उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ होगी वो बढ़ जाएगी। इसका मतलब अगर किसी एसिड के अगर हमें स्ट्रेंथ बढ़ानी हो, उसकी पावर बढ़ानी हो, तो उसके साथ इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दो। मतलब H plus निकलना चाहिए, ऐसी बात नहीं कि H plus भी निकलना जरूरी है। कोई और रिएक्टेंट आया, उसको वो H plus को लेके उड़ के लेके उड़ा के ले गया, ठीक है, तभी बता तभी चलेगा ये काम, तो वो उसको ले गया, अभी थोड़ा अनस्टेबल हो गया, तो इसके साथ एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दो, ये जो नेगेटिव चार्ज इसको ले लेगा और इसको स्टेबल कर देगा। इसका मतलब एसिडिक एसिडिक जो स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज कर देगा। तो इंडक्टिव इफेक्ट का जो जिसको हम यूज कर सकते हैं वो इस टाइप से हम यूज कर सकते हैं इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का, ठीक है। तो ये हमें इस टाइप से हमें एसिडिक स्ट्रेंथ में इंडक्टिव इफेक्ट है वो काम आता है, ठीक है। तो देखो इसमें कुल मिला के बात यह है को आपको पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज़्यादा है। तो इस क्वेश्चन में अगर हमें पूछ ले कि कौन ज़्यादा इंडक्टिव इफेक्ट शो करेगा, तो हम कैसे, मतलब जिसमें ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी, जिसमें पार्शियल चार्ज ज़्यादा क्रिएट होगा। तो हमें पता है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है। अगर हम पीरियोडिक टेबल में पीरियड में जाते हैं लेफ्ट टू राइट, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, इंक्रीज होती है, और डाउन जाते हैं अप टू डाउन तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होती है। तो हमें पता है कि जो ऑक्सीजन है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है कंपेयर टू नाइट्रोजन। तो इसके कंपैरिजन में ये ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, इस पर चार्ज आएगा ज़्यादा इसके कंपैरिजन में, और ये थोड़ा थोड़ा कम खींचेगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं एक्चुअली, नॉर्मली जैसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आ, ऐसे पूछ सकते हैं कि भाई अगर ऐसे हमारे पास एक ग्रुप दे दिया और यहाँ पर कॉपर लगा दिया, ब्रोमीन लगा दिया मान लो, तो बताओ भाई इसमें जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो कैसे, क्या, कौन सी शो करेगा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग या इलेक्ट्रॉन डोनेटर। तो ये क्या करेगा, यहाँ जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन की कॉपर के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है, तो ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ लेगा, मतलब कॉपर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा प्लस आई इफेक्ट शो होगा। तो ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं एक्चुअली इसमें ना, ये तो नॉर्मल क्वेश्चन है, हमें बस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को पता है तो हम बता सकते हैं। लेकिन जो मेन क्वेश्चन है ना वो हमारे पास टेबल थी विड्रॉइंग ग्रुप वाली, उसमें से मेन क्वेश्चन इसमें बनते हैं, ठीक है। तो वो आपको याद रखनी है। और इंडक्टिव इफेक्ट जो होता है, बस ऐसे मान लो कि जो कार्बन में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को कार्बन की चेन में हमने इंडक्टिव इफेक्ट कह बोल दिया एक्चुअली, ठीक है। I think समझ में आ गया होगा, सिंपल है और ज़्यादा इसमें हाँ सिंपल है। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का दूसरा नाम ही इंडक्टिव इफेक्ट है ऑर्गेनिक में, ठीक है।